तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज हम लोगों का करंट अफेयर का चौथा भाग आएगा। इस वीडियो को आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें बताऊंगा, उसको सुन लेना। देखो, इस पार्ट को देखने का तब फायदा है जब आप इसके पहले के तीन भागों को देखेंगे, क्योंकि करंट अफेयर का जो अधिकांश पोर्शन था, यानी जो महत्वपूर्ण कैटेगरी थी करंट अफेयर के आपके एग्जाम की दृष्टि से, वो पहले के तीन भागों में कवर हो चुकी है। इस वीडियो को देखने का तभी फायदा है जब आप पहले के तीन पार्ट देखेंगे, क्योंकि मैंने इस वीडियो में ऐसी चीज़ें कवर की हैं जो सिर्फ करंट अफेयर ही नहीं है, वो पुराने उत्तराखंड के क्वेश्चन भी हो सकते हैं। हो सकता है दो हज़ार सोलह में कुछ हुआ हो, दो हज़ार सत्रह में कुछ हुआ हो, दो हज़ार अट्ठारह में कोई फेमस चीज़ हुई हो, तो वहां से मैंने कवर की हैं चीज़ें। तो आप लोग पहले तीन वीडियो देखना, उसके बाद इस वीडियो को आपको आगे देखना होगा, ठीक है। लाइक, कमेंट और शेयर आपको आज करना ही करना होगा, यही आपकी क्या है फीस है, ठीक। कल मैंने आप लोगों को उत्तराखंड योजना से संबंधित जो वीडियो दी थी वो पहला भाग था। उम्मीद करता हूं कि जो आने वाला प्रवक्ता का स्क्रीनिंग एग्जाम है उसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन दिखेगा आपको, ये संभावित है और संभवतः आता भी है। लेकिन उसमें मैंने कुछ अपडेट नहीं किए थे। अपडेट इसलिए नहीं किए थे क्योंकि वो सडन वीडियो बनाई गई थी, सडनली उसको इतना देखने का टाइम नहीं हुआ था। फिर भी मैं आपको अपडेट बता देता हूँ। एक जो किसान पेंशन योजना था उसका अमाउंट हंड्रेड थाउजेंड रुपये कर देना आप, ठीक है। क्या करोगे, जो किसान पेंशन योजना है, किसान पेंशन योजना, इसको कितना करोगे, वन के यानी थाउजेंड रुपीज कर दोगे, ठीक है। उसको आठ सौ था। दूसरा तीलू रौतेली वाला जो था, यानी तीलू रौतेली अवार्ड के मतलब जो पेंशन योजना थी उसमें आठ सौ कराया गया था मेरे द्वारा, उसको अब जाके अपडेट हो चुका है, वो अब कितना कर दोगे, उसको भी हजार रुपये कर दोगे, ठीक है। तीलू रौतेली पेंशन योजना को कितना करोगे, हजार रुपये। तीलू रौतेली पेंशन योजना को भी कितना कर दोगे, हजार रुपये। बाकी कैटेगरी, बाकी चीज़ें सेम है, दो हेक्टेयर तक की भूमि होनी चाहिए, सीमांत किसान होने चाहिए। तीलू रौतेली पेंशन योजना एक हज़ार रुपये करोगे। और तीसरी चीज़ जो है, मेरे बुजुर्ग मेरे तीर्थ योजना जो थी उसका नाम चेंज हो चुका है, उसका नाम बाकी सब सेम है, ठीक है। तीर्थ यात्रा कराती है सरकार उसमें, जैसे चार धाम वगैरह, हेमकुंड साहिब कभी कभी दिल्ली वगैरह, इस जगह से अलग अलग जगह घुमाती है, अमरनाथ वगैरह। तो मेरे तीर्थ मेरे बुजुर्ग मेरे तीर्थ योजना का नाम जो हो गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से हो गया, यानी पंडित दीनदयाल उपाध्याय मातृ पितृ तीर्थाटन योजना कर देना उसको। क्या करोगे, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय मातृ पितृ मातृ पितृ तीर्थाटन योजना कर देना, तीर्थाटन योजना कर देना उसको, किसको, मेरे बुजुर्ग मेरे तीर्थ को, ठीक है। तो किसान पेंशन योजना संभवतः इस बार दिखेगी आपको, और ये क्वेश्चन आता भी है कि हजार रुपये हो चुके हैं। तीलू रौतेली पेंशन योजना आप कितनी हो चुकी है, हजार रुपये हो चुकी है। और पंडित दीनदयाल उपाध्याय मातृ पितृ तीर्थाटन योजना उसको करना है। वो जो अपडेट मैंने छोड़ रखा था ये अपडेट हो गया, ठीक है। आज हम करंट अफेयर का नेक्स्ट पार्ट देखेंगे, यानी चौथा भाग देखेंगे, और इसमें कुछ भी मैं डाल सकता हूँ, कुछ भी जो आपकी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकता है। पहली चीज आप डालोगे, देखो ये कोई ज़्यादा डिटेल से नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है, बहुत डीप नहीं पढ़ाऊंगा, एग्जाम है आगे। तो एक पथिक नाम का उत्तरकाशी जिले ने लगभग एक आज से दो तीन साल पहले एक सिंगल विंडो सिस्टम जारी किया था। उसमें क्या होगा, जैसे आपको गंगोत्री, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान वगैरह ये सब जाना है तो आपको परमिट लेनी होगी उसी ऑनलाइन सिस्टम से, वहीं पे सब कुछ हो जाएगा। तो वो पहले अपने आप में क्या था, बहुत बढ़िया चीज़ थी राज्य के अंदर, और पहला राज्य था, पहला जिला था उत्तरकाशी जिसने इस प्रकार का सिंगल विंडो सिस्टम जारी किया। अब आप कहोगे ये क्या है, कुछ नहीं, एक पोर्टल टाइप का होगा जिसमें सारी सुविधाएं होंगी, कितना आपको बुकिंग का हो गया, रेस्टोरेंट की जानकारी होगी, कितना चार्ज है, हर चीज़ आप वहीं से कर सकते हैं। तो उसका नाम दिया गया था पथिक। तो पहला लिख लो, पथिक सिंगल विंडो सिस्टम पर्यटन के लिए किसने जारी किया था? उत्तरकाशी, उत्तरकाशी, ठीक है। क्या लिखोगे आप लोग, पूरा पूरा लिखना है आपको, ठीक है। पथिक सिंगल विंडो सिस्टम पर्यटन के लिए किसने ऑनलाइन पर के लिए किसने जारी किया था? उत्तरकाशी। और ये किस चीज़ के लिए था? परमिट के लिए था। परमिट मतलब एक प्रकार का परमिशन लेने के लिए। आप लोग कहीं कुछ जाते हैं घूमने वगैरह तो हम लोग एक ऐसा सिस्टम बना दिया, एक ऐसा सॉफ्टवेयर टाइप का बना दिया जिसको देख के हम ये देख सकते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, कैसा इसका चार्ज है, सब चीज़ गंगोत्री वगैरह, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान वगैरह सब चीज़ देखने के लिए आपको पथिक सिंगल विंडो सिस्टम नाम का परमिट किसने जारी किया अगर आपसे पूछता है तो उत्तरकाशी, ठीक है, पहला था। समझ लेना पूरा क्वेश्चन कैसे लिखना है। पथिक नामक सिंगल विंडो सिस्टम पर्यटन की परमिट के लिए किसने जारी किया? उत्तरकाशी। फिर सुन लो, पथिक सिंगल विंडो सिस्टम नाम का जो आपके हैं पर्यटन हेतु सिंगल विंडो सिस्टम किसने जारी किया? उत्तरकाशी ने, पहली चीज, ठीक है। दूसरा, एक बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति हैं उत्तराखंड में जो बार बार चर्चा में रहते हैं, उनका नाम आप लोगों को सभी को आता होगा, लवराज सिंह धर्मशक्तू उनका नाम है। इसका संबंध पूछ सकता है पर्वतारोहण से है, ठीक है, लवराज सिंह धर्मशक्तू ये चर्चा में रहे थे, इसीलिए मैंने क्वेश्चन यहाँ पे आपको इस प्रकार से लवराज सिंह धर्मशक्तू इनका संबंध पूछेगा तो पर्वतारोही हैं, पर्वतारोहण से इनका क्या है संबंध है, ये भी आपको पता होना चाहिए, लवराज सिंह धर्मशक्तू, ठीक है। अगली चीज जो है यहाँ पे एक बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो मुझे व्यक्तिगत तौर पे लगता है आपका पेपर में दिख सकता है। उत्तराखंड फिल्मी नीति कब बनी थी? 2015 में बनी थी। उसमें अमेंडमेंट होता है, 2018-19 में संशोधन हुए होंगे। तो जैसे एक उत्तराखंड युवा नीति है, इसी प्रकार से उत्तराखंड फिल्म नीति है। ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए, 2015 कर देना। उत्तराखंड फिल्म नीति, उत्तराखंड फिल्म नीति कब बनी अगर आपसे पूछता है तो आप लोग बता देना 2015 में बनी, ठीक है। डीप नहीं पढ़ा रहा हूँ, सिर्फ आपको फैक्ट बता रहा हूँ कि उत्तराखंड के यहाँ पे अभी हाल फिलहाल में एक साल अभी हुआ नहीं है, शायद आठ नौ महीने हुए हैं, एक प्रसिद्ध कुमाऊनी लोक गायक हैं, उनका निधन हो गया। उनका नाम पूछ सकता है, उनका नाम है हीरा सिंह राणा। अगर आपसे ये पूछता है कि हीरा सिंह राणा कौन है, आप बताओगे एक लोक गायक हैं, ठीक है। क्या लिखोगे? हीरा सिंह राणा।
हीरा सिंह राणा कौन थे? लोक गायक, कुमाऊनी वगैरह गाने गाते थे, बहुत फेमस थे, ठीक है, लोक गायक। ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। हीरा सिंह राणा जिनका निधन हो गया वो कौन थे? लोक गायक थे। उत्तराखंड में ही एक देश का पहला एक अवार्ड मिला था उत्तराखंड को 2017 के टाइम पे, एक बहुत प्रसिद्ध अवार्ड था। और ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ सकता है कि किस वर्ष, ऐसे पूछेगा किस वर्ष उत्तराखंड को इसके लिए पहला अवार्ड मिला, यानी जो बाघों का संरक्षण होता है, टाइगर का जो संरक्षण करना है, कंजर्व करना है, उसके लिए क्या-क्या मानक होंगे। अर्थात उत्तराखंड को देश का पहला संरक्षण आश्वस्त बाघ मानक अवार्ड मिला था 2017 में। तो क्या लिखोगे, उत्तराखंड को किस वर्ष, आपको पूरा लिखना है, उत्तराखंड को किस वर्ष पहला बाघ संरक्षण के लिए है, तो उत्तराखंड को किस वर्ष पहला संरक्षण आश्वस्त बाघ मानक अवार्ड, क्या लिखोगे, संरक्षण आश्वस्त, यानी आश्वस्त का मतलब आश्वासन देना कि क्या-क्या चीजें हो रही हैं, ठीक है, संरक्षण आश्वस्त बाघ, बाघ मानक अवार्ड, मानक अवार्ड किस वर्ष दिया गया? 2017 में दिया गया। तो ये याद रखना, उत्तराखंड को किस वर्ष, ऐसे लिखोगे, उत्तराखंड को किस वर्ष संरक्षण आश्वस्त बाघ मानक अवार्ड मिला था, ये 2017 में मिला था, ये भी आपको याद रखना है। एक बहुत प्रसिद्ध यहाँ पे बुक भी पब्लिश हुई थी उसी ईयर, उसका नाम था उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय, जो कि लखेड़ा जी की थी, ये भी याद रखना। पता लगा आप पुरानी किताबें पढ़ रहे हो और ये पूछ दे उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय, क्या लिखोगे, उत्तराखंड आंदोलन, उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय, स्मृतियों का हिमालय। ये जो पुस्तक है ये किसकी है? हरीश लखेड़ा जी की। हरीश लखेड़ा किसकी है? हरीश लखेड़ा जी की है। ये, ये भी आपको पता होना चाहिए, उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय किसकी है? हरीश लखेड़ा जी की है, ठीक है। आप लोग इसको नोट भी करते रहना। इसके अलावा जो है यहाँ पे अब आप लोगों को पता है प्रसून जोशी कौन है, उनका संबंध भी पूछ सकता है, वो भी चर्चित रहे थे जब वो सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष थे, पद्मश्री भी उनको मिला है। तो अगर आपसे पूछता है उत्तराखंड में प्रसून जोशी का संबंध किससे है, आप बता देना एक प्रकार के कवि, गीतकार और फिल्मकार हैं, यानी कवि भी पूछ सकता है, गीतकार भी, जो भी लिखा होगा, ठीक है। तो आप प्रसून जोशी लिख लीजिए। ये जब तब बहुत चर्चा में रहे थे जब सेंसर बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया था इनको, ठीक है, प्रसून जोशी। तो कौन है ये? फिल्मकार, गीतकार, गीतकार, फिल्मकार, कवि, ये दो तीन चीजें हैं जिनमें, ठीक है, या फिल्मकार जो भी आपसे पूछता है, फिल्मकार ये है मेनली फिल्मकार वगैरह। प्रसून जोशी ये भी आपसे पूछ सकता है, ये तब चर्चा में रहे थे जब सेंसर बोर्ड का इनको अध्यक्ष बनाया गया था। हर साल उत्तराखंड में एक दिवस मनाया जाता है जिसका नाम है हिमालय दिवस, ये भी चर्चित रहता है। ये कब मनाया जाता है? 9 सितंबर को।
हिमालय दिवस कब मनाया जाता है? 9 सितंबर को। ये भी चर्चा में रहता है, तो आपको ये भी देखना है कि हिमालय दिवस यहाँ कब मनाया जाता है। अब देखिए एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पुस्तक निकली थी, एक जीवनी निकली थी, सुंदरलाल बहुगुणा के जीवन पे था वो। उस पुस्तक का नाम है, उसकी उनकी जीवनी है हिमालय में महात्मा गांधी के सिपाही सुंदरलाल बहुगुणा। ये किसकी है? ठीक है, तो आप लोग लिखोगे हिमालय में महात्मा गांधी के पुत्र सुंदर मतलब सिपाही सुंदरलाल बहुगुणा किसकी कृति है? हिमालय में महात्मा गांधी गांधी के सिपाही, हिमालय में महात्मा गांधी के सिपाही सुंदरलाल बहुगुणा। क्या लिखोगे? सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा। ये किसकी कृति है अगर आपसे पूछता है? वाडिया संस्थान में एक प्रसिद्ध भूवैज्ञानिक है प्रोफेसर वल्दिया जी, उनकी ये मतलब उनकी थी, ठीक है। हिमालय में पहले पब्लिश हो चुकी थी, हिमालय में अब वल्दिया जी भी चर्चा में रहते हैं, वो भी ध्यान रखना। हिमालय में महात्मा गांधी के सिपाही सुंदरलाल बहुगुणा, ये किसकी अगर आपसे पूछता है? प्रोफेसर के एस वल्दिया की है, ठीक है। इनकी जीवनी पे लिखा गया है professor K S Valdiya, K S Valdiya, K S Valdiya ji की है। हिमालय में महात्मा गांधी के सिपाही सुंदरलाल बहुगुणा किसकी पूछता है? तो प्रोफेसर के एस वल्दिया की। इसके अलावा देखो भारत में एक बहुत प्रसिद्ध एक हाँ, मतलब बुक थी, एक दार्शनिक थे मैक्स मूलर, उनकी एक किताब थी कि भारत हमें क्या सिखा सकता है, what India can teach us, ठीक है। इसका हिंदी में ट्रांसलेशन किया गया था और वो किताब भी बहुत चर्चा में रही थी। उसका उनका नाम था जिसने ट्रांसलेशन किया था प्रकाश थपलियाल। तो एक पुस्तक थी what India can teach us, Bharat हमें क्या सिखा सकता है, इसको अनुवाद किसने किया था? प्रकाश थपलियाल ने। तो अगला क्वेश्चन लिखो, भारत हमें क्या सिखा सकता है का अनुवाद। ये इंग्लिश की बुक है, ठीक है, ये हिंदी में ट्रांसलेशन किया गया है। भारत हमें क्या सिखा सकता है, भारत हमें क्या सिखा सकता है का अनुवाद लिखोगे, का अनुवाद। ये तो बुक होगी कि इसमें क्या था, what India can teach us का अनुवाद, यानी का ट्रांसलेशन किसने किया था? प्रकाश थपलियाल द्वारा, प्रकाश थपलियाल, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। प्रकाश थपलियाल जी ने इसका ट्रांसलेशन किया था। सब पुराने हैं, इसमें नया कुछ नहीं दिखेगा आपको, तभी कह रहा हूँ करंट अफेयर की पहले की तीन वीडियो देखने के बाद ही इस वीडियो को देखना, क्योंकि वहाँ मेन करंट अफेयर है और यहाँ मुझे जो लगता है कि क्या आपसे पूछा जा सकता है आप लोगों के लिए ये है। अब जो है एक मोस्ट इंपोर्टेंट योजना थी, अभी भी वो संचालित है, उसका नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान कल्याण योजना। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, पंडित दीनदयाल उपाध्याय उपाध्याय, इसमें ऐसा भी लिखा होगा सहकारी किसान कल्याण योजना, कल्याण किसान कल्याण योजना या सहकारी किसान कल्याण, ठीक है, किसान कल्याण योजना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। पंडित दीनदयाल उपाध्याय सहकारी किसान कल्याण योजना कहे या किसान कल्याण योजना कहे, ये कब से शुरू हुई थी? 2017 से ही हुई थी। अब देखो, जब ये पौड़ी गढ़वाल में देख रहा था मैं, शुरुआत की थी उस टाइम अक्टूबर 1 तारीख थी, वहां इसका इनॉग्रेशन किया था, इसकी शुरुआत। उसके बाद राज्य स्थापना दिवस 9 नवंबर 2017 को इसको किया था, तो एक ही डेट आएगी, तो 2017 लिख लीजिए आप लोग, 9 नवंबर ब्रैकेट में 1 अक्टूबर 2017 भी कर देना। तो यहाँ पे लिखोगे आप 9 नवंबर 2017 और ब्रैकेट में लिख देना 1 अक्टूबर 2017। अब दोनों देख रहा था मैं, एक जगह मैंने देखा कि सहकारी वाला जहां पे दिख रहा था, यानी दीनदयाल उपाध्याय सहकारी किसान कल्याण योजना का इस, इस तिथि को 1 अक्टूबर 2017 के आसपास इसका क्या किया गया था, उद्घाटन किया गया था, मतलब शुरुआत की गई थी। जबकि अगर खाली पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान कल्याण योजना देख रहा था 9 नवंबर 2007, और दोनों के अंदर जो मैंने पढ़ा दोनों एक ही चीज दिख रही थी। इसमें क्या होता है, बहुत मिनिमम ब्याज दर पर, यानी 2% के अगर एक दो परसेंट की ऋण ब्याज दर पर आपको 1 लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है ताकि आप अपना काम शुरू कर सकते किसानों के लिए। तो इसमें डैश करके लिखो 2% के ब्याज पर 1 लाख तक का ऋण, 2% ब्याज पर 1 लाख तक का ऋण, इसमें अमाउंट पूछ सकता है और ब्याज दर 1 लाख तक ऋण, ये अभी भी क्योंकि संचालित है, ये आपको पता होना चाहिए। पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान कल्याण योजना जो शुरुआत हुई थी 9 नवंबर 2017, या एक ही डेट आएगी 1 अक्टूबर 2017, ब्रैकेट में लिखना है आपको 2% ब्याज पर 1 लाख तक का इसमें क्या मिलता है, ऋण मिलता है, ठीक है। अब देखिए एक और चीज है यहाँ पे, उत्तरा समकालीन कला संग्रहालय की यहाँ पे क्या की गई है, स्थापना की गई है। तो लिखो उत्तरा समकालीन कला संग्रहालय की स्थापना देहरादून लिखना, उत्तरा कला, उत्तरा समकालीन कला केंद्र, यानी इसका नाम ही क्या है, उत्तरा समकालीन कला केंद्र। कहाँ है, देहरादून में। उत्तरा समकालीन, समकालीन केंद्र की स्थापना देहरादून में की गई है, ठीक है। ये भी पुराना है, कहाँ है पूछता है तो आप बता देना देहरादून हो गया। ये तो क्या थे, वन लाइन में बेसिक थे। इससे आगे को आप लोगों को देखना है, वो आप लोग नोट कीजिए। देखिए आप लोगों का जो आता है इसमें जो क्वेश्चन बनते हैं वो क्या बन सकता है, जैसे पीएम कौशल विकास योजना थी, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, उसके तहत पूरे देश का पहला प्रशिक्षण केंद्र देहरादून में ही खोला गया था। तो ये भी लिख लीजिए, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंदर, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंदर पहला प्रशिक्षण केंद्र, योजना के अंतर्गत अंतर्गत पहला प्रशिक्षण केंद्र ट्रेनिंग सेंटर जो खोला गया था पीएम स्किल इंडिया के अंदर, तो वो कहाँ खोला गया था, दून में, यानी देहरादून। कहाँ खोला गया था पूछता है आपसे, तो आप बता देना देहरादून में। ये भी पुराना है, अब आप मत कहना कब खुला, ये पुराना है। अब जो मुझे लग रहा है व्यक्तिगत तौर पे जो क्वेश्चन आ सकता है उसका नाम है दुनाव लघु जल विद्युत परियोजना, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। दुनाव लघु जल विद्युत परियोजना। अब आप कहोगे सर ऐसा पूछ दिया, ये कहाँ से पूछ दिया, हम तो ये पढ़ के गए थे, हम तो पढ़ के गए थे टिहरी, हम तो पढ़ के गए थे इचारी बांध, ये सब, ये कुछ नहीं होता है। दुनाव लघु जल विद्युत परियोजना, इसको इंपोर्टेंट कर देना, विद्युत परियोजना, ठीक है। ये कहाँ है? ये है पौड़ी गढ़वाल में। कहाँ है? पौड़ी गढ़वाल में। और पौड़ी में कौन सी है? एक जगह है बीरोखाल ब्लॉक। बीरोखाल ब्लॉक में पड़ता है नयार नदी पे 1500 मेगावाट के। पौड़ी में क्या लिखोगे? 1500 मेगावाट, 1500 मेगावाट की है। और बीरोखाल ब्लॉक में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? बीरोखाल ब्लॉक। और वहां पे कौन सी नदी है? आप लोगों को बीरोखाल दिखाया था मैंने, नयार नदी, नयार नदी पर, ठीक है। ये याद रखना, दुनाव लघु जल विद्युत परियोजना, और इंपोर्टेंट कर देना, किसी न किसी का एग्जाम में टपकेगा ये क्वेश्चन और वहां बेहोश मत हो जाना। दुनाव लघु जल विद्युत परियोजना कहाँ है? पौड़ी गढ़वाल में, बीरोखाल ब्लॉक, नयार नदी पे 1500 मेगावाट की। और ये रखा गया है शहीद रमा प्रसाद नौटियाल के नाम पे। यहीं पे क्वेश्चन पूछ देगा, शहीद रमा प्रसाद नौटियाल लघु जल विद्युत परियोजना कहाँ है? शहीद रमा प्रसाद नौटियाल, रमा प्रसाद नौटियाल के नाम पे, नौटियाल के नाम पर। ये ये मान के चलो ये अभी का करंट अफेयर नहीं है, ये क्वेश्चन कहीं से भी आ सकते हैं, ये वहां के करंट अफेयर के क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ ऐसा ही रहता है, यहाँ आज आप पढ़ोगे पूछेगा दो तीन साल पुराना, तीन चार साल पुराना, जो फेमस चीज होती है। तो दुनाव लघु जल विद्युत परियोजना पौड़ी में 1500 मेगावाट की बीरोखाल ब्लॉक पे नया नदी पे शहीद रमा प्रसाद नौटियाल के नाम पे इसको रखा गया है, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर कहोगे साइड में खड़ा हो जाना सर थोड़ा सा, ठीक है। देखो इतनी दूर खड़ा हूँ, ये तो पूरा दिख ही रहा है। अगला जो आता है, एक यहाँ पे बहुत फेमस उत्सव था, महोत्सव होता है, वो स्यालदे अल्मोड़ा में होता है, उसका नाम है चैकोट महोत्सव। उसका मुख्यमंत्री, भूतपूर्व मुख्यमंत्री जी ने उसका उद्घाटन भी किया था सन 2018 के आसपास। तो चैकोट महोत्सव लिख लीजिए, फिर घूमते रहोगे किताबों के पीछे, चैकोट आ गया इस किताब से, किसी किताब से नहीं आता है। याद रखना, आप लोग जो भी एग्जाम देंगे आगे को, सरकार को फॉलो करना, गवर्नमेंट क्या क्या कर रही है, कहाँ कहाँ जा रही है, आयोग की नज़र भी वहीं रहती है, आयोग वहीं से क्वेश्चन पिक करता है। आपको ये लगता होगा ना इस किताब से पूछा, इतना फुर्सत नहीं है किसी आयोग के पास यार कि वो किताब में छान के आपसे क्वेश्चन पूछा रहे। आपसे चैकोट महोत्सव पूछ देगा, उस आयोग वाले ने कभी ना कभी अखबार पढ़ा होगा कि हाँ यहाँ चैकोट महोत्सव होता है, आप ढूंढते रह जाओगे चैकोट महोत्सव मिलेगा ही नहीं, तो वहां फिर बेहोश होने के अलावा कुछ ऑप्शन नहीं बचता है। चैकोट महोत्सव होता है स्यालदे में, और स्यालदे ब्लॉक कहाँ पड़ता है? अल्मोड़ा में। कहाँ पड़ता है? अल्मोड़ा, ठीक है, अल्मोड़ा में। तो स्यालदे में चैकोट महोत्सव होता है। और यहीं पे एक और चीज़ है, उसका नाम है, एक और मेला बहुत फेमस है, उसका नाम है बसंत मेला। वो लगता है बड़कोट उत्तरकाशी में। और लिंक ऐसे ही करूंगा मैं, मैंने कहीं ना कहीं किसी न किसी वजह से चर्चित रहे थे, इसीलिए मैं क्वेश्चन ऐसे करा रहा हूँ। अब चर्चित क्यों रहे अभी इतना टाइम नहीं है, ठीक है। बसंत मेला बड़कोट उत्तरकाशी, बड़कोट उत्तरकाशी, ये भी बहुत ज़्यादा क्या है, फेमस है। बसंत मेला और चैकोट महोत्सव दोनों आपको याद रखना है। अब इन लोगों ने क्या किया, जो महिलाएं होती हैं, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं, स्वयं सहायक समूह जो होते हैं, उन महिलाओं को थोड़ा सा उनका उत्थान करने के लिए एक एलईडी ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया था। यानी एलईडी ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया था, जिसकी तारीफ केंद्र सरकार से भी हुई थी। तो उसको लिख लेना एलईडी ग्राम प्रशिक्षण कार्यक्रम, यानी क्या लिखोगे इसको पूरा नाम, एलईडी ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम, एलईडी ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम, ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम, प्रशिक्षण कार्यक्रम, एलईडी ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम जो चला था, ये भी पुराना है, ये चला था 7 मार्च 2018 के आसपास। और ये क्या था, जो महिलाएं होती हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं, स्वयं सहायता समूह होते हैं, उन लोगों को इस चीज़ का प्रशिक्षण देना था, जो एलईडी बल्ब, एलईडी लाइटों से संबंधित चीज़ें होती हैं, ताकि वो उस ट्रेनिंग के बाद इसमें क्या पा सकें, मतलब इसमें परफेक्ट हो सकें, इसका अच्छा नॉलेज हो सके और वो अपना कहीं पे इसका काम वगैरह करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तो क्या लिखोगे, 7 मार्च दो हज़ार आठ, दो हज़ार अठारह, 7 या 8 मार्च है, देख लेना, शायद 7 मार्च है, क्योंकि 8 मार्च को महिला दिवस भी होता है, हो सकता है कि वो 8 मार्च हो, एक बार इसको कंफर्म कर लेना, ठीक है। नेट में सर्च करना, जहां तक मुझे याद है 7 मार्च है, इसको देख लेना एक बार, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कि देख लेना, इतना काम आप भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। एलईडी ग्राम लाइट प्रशिक्षण कार्यक्रम 7 मार्च 2008 या 18, या तो 7 मार्च होगा या 8 मार्च होगा, इसको एक बार चेक करना है आपको, ठीक। तो ये जो है किसके लिए है, महिला प्लस स्वयं सहायता समूह जो होता है महिलाओं का, सेल्फ हेल्प ग्रुप, SHG लिख दिया हमने, ठीक है। महिला और सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए ये चला था। इसमें क्या किया जाता था, इसकी ट्रेनिंग दी जाती थी। इसके अलावा एक और काम किया गया था, उसमें था एकल महिला ऋण योजना। ये भी कब से हुई थी, 8 मार्च से। इसी की नेक्स्ट डेट पे लिखोगे एकल महिला ऋण योजना, एकल महिला ऋण योजना, एकल महिला ऋण योजना। कुछ नहीं यार, करंट अफेयर को एंजॉय करके पढ़ना, क्योंकि ये आज करंट अफेयर है, कल के दिन इतिहास बन जाता है, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहता है, ठीक है। एकल महिला ऋण योजना आठ मार्च 2018 से है। और इसमें क्या होता है, जो सिंगल महिलाएं होती हैं, जो किसी पे जिसका कोई आसपास होता नहीं है, यानी वो सिंगल होती हैं, तो उनको की क्या दिया जाता है, ऋण वगैरह दिया जाता है। इसमें 1 लाख रुपये का ऋण दिया जाता है और इसको दिया जाता है पंडित दीनदयाल सामाजिक सुरक्षा कोष से, यानी पंडित दीनदयाल सामाजिक सुरक्षा कोष से 1 लाख तक का ऋण दिया जाता है इसमें, ठीक है। ये मैं इरेज कर रहा हूं, देखना क्या लिखोगे, 1 लाख का ऋण, एक लाख का ऋण। और किससे दिया जाता है? पंडित दीनदयाल, पंडित दीन दयाल सामाजिक सुरक्षा कोष, सुरक्षा कोष से इसको क्या किया जाता है, दिया जाता है। तो एकल महिला ऋण योजना आठ अठा कितना है, आठ मार्च 2018 से, ठीक है। इसके अलावा एक बहुत प्रसिद्ध मेला लगता है, मैंने शायद उसको चमोली में बताया होगा, अनुसुईया मेला कहाँ लगता है, चमोली में लगता है। दत्तात्रेय की माता जी अनुसुईया का जो मेला लगता है वो चमोली में लगता है, और वो भी शांत संतान प्राप्ति के लिए लोग वहाँ पे क्या करते हैं, कामना करते हैं। तो अगला लिखो अनुसुईया मेला, सब चर्चित रहे इसीलिए लिखा रहा हूँ, ठीक है। ये मत कहना सर ये मेला यहाँ क्यों लिखा दिया, चमोली, तो ब्रैकेट में लिखना संतान प्राप्ति हेतु यहाँ भी क्या होती है, मनोकामना लोग करते हैं। और एक मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, श्री गुरु कैलापीर, क्या लिखोगे, श्री गुरु कैलापीर देवता पौराणिक बगवाल बलराज मेला, क्या लिखोगे, श्री गुरु कैलापीर, गुरु कैलापीर पौराणिक बगवाल बलराज मेला, क्या लिखोगे, श्री गुरु कैलापीर पौराणिक, या देवता भी है, श्री गुरु कैलापीर देवता पौराणिक बल, बगवाल बलराज मेला, ठीक है, श्री गुरु कैलापीर पौराणिक, पौराणिक बगवाल बलराज मेला। आधे लोग इसको चंपावत लगाएंगे, बलराज मेला, बलराज मेला ये कहाँ पर होता है अगर आपसे पूछता है, ये तो बूढ़ा केदार में। अब बूढ़ा केदार की लोकेशन याद करो, क्या पढ़ाया था मैंने आपको, टिहरी में, बूढ़ा केदार टिहरी में होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। श्री गुरु कैलापीर पौराणिक बगवाल बलराज मेला कहाँ लगता है, बूढ़ा केदार टिहरी में रखता है, ये भी आपको याद रखना है। अब जो है एक मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ आपको मैं बताता हूँ, ये आपको ध्यान रखना है। एक डाटा सेंटर खुला है यहाँ पे, देश का अपने आप में एक अनूठा डाटा सेंटर खुला जिसमें सरकार की क्या होते हैं सभी चीज़ चीज़ें, यानी जो डेटा उपलब्ध होता है गवर्नमेंट से संबंधित, तो एक ही जगह मिल जाएगा, उसको बोलते हैं डाटा सेंटर। तो देश का पहला H C I technology state data centre Doon में खुला है, ये याद रखना, और ये भी 2018 में खुला था। तो क्या लिखोगे, देश का पहला, देश का पहला H C I technology, T E C H लिख दिया, ठीक है, देश का पहला H C I technology state data centre, state data centre ये कहाँ खुला, देहरादून में खुला, और इसको भी क्या कर दोगे, इंपोर्टेंट कर दोगे, ठीक है, दून में खुला, इंपोर्टेंट कर दोगे। देश का पहला H C I technology state data centre कहाँ खुला पूछते हैं, तो देहरादून में खुला, और इसको भी क्या करना है, इंपोर्टेंट करना। और ये कब खुला था, अट्ठाईस मतलब आपका छब्बीस नवंबर 2018 को। इसकी डेट क्या है, 26 नवंबर, डेट नहीं पूछेगा, 2018, इसकी डेट नहीं पूछेगा, इसका कहाँ खुला ये पूछता है। अब कहोगे आप एच सी आई टेक्नोलॉजी क्या होती है, कुछ एक इंफ्रास्ट्रक्चर टाइप का होता है अपने आप में, उसको बोलता है हाइपर कन्वर्ज इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, वो नहीं पढ़ना है हमने। Hyper converge infrastructure technology state data centre 26 नवंबर 2018 को कहाँ खुला देश का पहला, 26 नवंबर 2008 को देहरादून में। इसमें क्या होगा, गवर्नमेंट की जो मतलब टोटल डेटा होता है अलग अलग विभागों का, अलग अलग जगह न मिलकर एक ही जगह उसका टोटल क्या मिल जाएगा, डेटा मिल जाएगा, ठीक है। अगला लिखो, धूम सिंह नेगी जी का संबंध किस चीज से है? धूम सिंह नेगी का संबंध, क्वेश्चन तो ऐसे ही पूछे जाएंगे बेटा, कुछ भी कर लो। धूम सिंह नेगी, धूम सिंह नेगी, ठीक है, ये धूम सिंह नेगी जी का जो संबंध है वो अपने आप में क्या है, पर्यावरण प्रेमी हैं, समाज सेवी हैं, इस प्रकार के इनने काम किए थे। और ये तब चर्चा, चर्चा में रहे थे जब इनको एक अवार्ड मिला था, उसका नाम है जमना लाल बजाज पुरस्कार मिला था, तब ये चर्चा में रहे थे। तो इन, ये किस चीज से संबंधित है, पर्यावरण प्रेमी प्लस समाज सेवी, समाज सेवी इस टाइप के हैं, ठीक है, कोई ऐसा कभी अभी नहीं है, पर्यावरण वगैरह समाज वगैरह को देखते हैं धूम सिंह नेगी इससे। और एक कब चर्चा में रहे थे, क्यों चर्चा में रहे थे, पुराना है अभी का नहीं, 2016 के आसपास इनको ये अवार्ड मिला था। तो क्वेश्चन कहीं भी पूछ देता है कि धूम सिंह नेगी जी का संबंध किससे है और तब चर्चा में क्यों रहे थे, जब इनको जमना लाल बजाज पुरस्कार मिला था। क्या मिला था इनको, जमना लाल लाल बजाज पुरस्कार, बजाज पुरस्कार मिला था, ठीक है, तभी क्या रहे थे, चर्चा में रहते, समथिंग 2016 के आसपास इनको ये मिला था। अगला क्वेश्चन जो है इसमें एक मनोज सरकार है, उनका संबंध पूछेगा तो पैरा बैडमिंटन लगा लेना, इनको अर्जुन अवार्ड जब मिला था ये तब चर्चा में रहे थे। तो मनोज सरकार का संबंध, मनोज सरकार का संबंध किससे लिखोगे, पैरा बैडमिंटन, पैरा बैडमिंटन। और क्यों चर्चा में रहे थे, जब इनको अर्जुन अवार्ड मिला था। अब कब मिला था, क्या मिला था, ये ढूंढते रहना है, ठीक है, आपका होमवर्क है। इनको अर्जुन पुरस्कार कब दिया गया था यही ढूंढ देना आज कि मनोज सरकार को अर्जुन पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था, ये क्वेश्चन आपने ढूंढना है, होमवर्क है। मनोज सरकार को अर्जुन पुरस्कार कब दिया गया था ये याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा जो है एक विश्वेश्वरैया टनल का उद्घाटन हुआ है कुछ समय पहले। वो विश्वेश्वरैया टनल यहीं देहरादून में है। जब आप दिल्ली रोड पर जाओगे, रुड़की रोड पर जाओगे, एक डांटकाली मंदिर पड़ता है, वो डांटकाली मंदिर से जस्ट पहले दो टनल, दो लेन टनल बनी है, उसको नाम दिया गया विश्वेश्वरैया टनल। और विश्वेश्वरैया जी कौन थे, इंजीनियरिंग के पितामह कहलाए जाते हैं भारत में, उनका जन्मदिन वगैरह भी आप लोगों को पता है। तो विश्वेश्वरैया टनल लिखो, विश्व विश्वेश्वरैया टनल ये कहाँ है, दून में। दून में मतलब डांट काली मंदिर के पास, डांट काली मंदिर के पास लिखो, डांट काली मंदिर के पास, दिल्ली रोड पे, ठीक है। तो विश्वेश्वरैया टनल अगर आपसे पूछता है, आप बताओगे देहरादून में डांट काली मंदिर के पास है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है, विश्वेश्वरैया टनल। और एक गम गवाणी उत्सव भी होता है, वो होता है पौड़ी गलमार में, वो भी चर्चित रहा था, तो उसका नाम लिख लीजिए गवाणी उत्सव, गवाणी उत्सव, ये गवाणी गांव भी पड़ता है एक पौड़ी में, ये है पौड़ी में, ठीक है। ये भी काफी चर्चित रहता है, तो गवाणी उत्सव भी आप लोगों से पूछ सकता है, ये कहाँ है, पौड़ी गढ़वाल में, ठीक है। इसके अलावा कुछ और आपके बचते हैं वो लिख लीजिए लास्ट वो देखिए, एक इस क्वेश्चन को आप लोग नोट कर लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट भी हो सकता है, अब होगा नहीं होगा वो तो आयोग ही जाने। क्या हुआ था देखो, राज्य का पहला, जैसे आपने देखा होगा सॉलिड मटेरियल होते हैं, यानी जो ठोस कूड़ा होता है, जैविक होते हैं, अजैविक होते हैं, कूड़े के अलग अलग कैटेगरी होती है। जैसे टीवी है वो सॉलिड क्या हो गया, वेस्ट हो गया, फ्रिज है, पंखे हैं, तो इस चीज़ को क्या करना था, रिसाइकिल करना था, यानी इसको डिस्पोजल करना था, डिस्पो, क्योंकि प्लास्टिक वगैरह तो डिस्पोज होती नहीं है, इसको डिस्पोजल डिस्पोजेबल करना था, रिसाइकिल करना था। इन सब चीज़ों के लिए एक पहला प्लांट बनाया गया, वो देहरादून में बनाया गया, उसका नाम है सीसमबाड़ा नामक जगह पे, और ये सीसमबाड़ा पड़ता है देहरादून में। तो आपको एक ये वाला क्वेश्चन नोट करना है, ये आज नहीं तो कल के पेपर में कभी ना कभी दिख जाएगा आपको। तो 2018 में इसका उद्घाटन हुआ था। तो क्या लिखोगे, प्रदेश का पहला सॉलिड वेस्ट, यानी जो ठोस होता है वेस्ट मटेरियल, जो सॉलिड होता है, पंखे, टीवी, फ्रिज, ये सब चीजें, ठीक है, जो गलती नहीं है, सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग करना है उसको, फिर उसको कंपोज करना है, यानी compositing and sanitary landfill disposal plant कहाँ खोला गया है, सीसमबाड़ा देहरादून में खोला गया है। तो ये आपको पहला लिखना है, एक तो देश का पहला, यानी प्रदेश का पहला, देश का नहीं प्रदेश का पहला सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग, यानी सॉलिड है उसको वेस्ट आइटम है उसको प्रोसेस करना है, कंपोज करना है, and sanitary landfill disposable plant उसको डिस्पोज करना है, क्योंकि ये पर्यावरण के लिए बहुत हानिकारक होती है, टूटती फूटती गलती नहीं है, ठीक है, कई वर्ष लग जाते हैं इसको, फिर भी ऐसी रहेंगी। तो इसको बनाया गया है सीसमबाड़ा देहरादून में। उसके अलावा आप लोगों ने एक योजना सुनी होगी, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की एक पर्टिकुलर कैटेगरी में उत्तराखंड को वर्ष 2018 में प्रथम पुरस्कार मिला था। तो अगला लिखना, प्रधानमंत्री पीएम ग्राम सड़क योजना, ग्राम सड़क योजना में उत्तराखंड प्रथम कब था, 2018 में लिख दो, 2018 में क्या था, फर्स्ट था। उत्तराखंड प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में उत्तराखंड प्रथम कब था, 2018 में। एक और पुस्तक है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में देहरादून का योगदान, ये भी पब्लिश हुई, ये किया था पुरुषोत्तम दास कंडवाल ने, ठीक है, इसको लिखना, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में देहरादून की भूमिका, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में देहरादून की भूमिका, दून की भूमिका, ये पुस्तक निकली थी, ये निकली थी पुरुषोत्तम दास कंडवाल की, पुरुषोत्तम दास कंडवाल जी की ये पुस्तक है, ये भी आप लोगों को नोट करना है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में देहरादून की भूमिका किसकी पुस्तक है पूछता है तो आप बता देना पुरुषोत्तम दास कंडवाल। इसके अलावा उत्तराखंड को 2018 में एक और अवार्ड मिला सर्वश्रेष्ठ पर्यटन के लिए, यानी सर्वश्रेष्ठ साहसिक पर्यटन के लिए पहला अवार्ड 2018 में मिला। तो उत्तराखंड को अगला लिखो, उत्तराखंड को साहसिक पर्यटन हेतु, साहसिक पर्यटन हेतु प्रथम पुरस्कार, यानी प्रथम क्या लिखोगे, अवार्ड लिखो, पुरस्कार लिखो, साहसिक हेतु पुरस्कार कब दिया गया था, 2018 में दिया गया था। ये भी आप लोग को पता होना चाहिए, भारत सरकार के द्वारा इसको ये मिला था। अभी रिसेंटली एक बाल श्रम पुलिस थाना खुला है, वो डालनवाला देहरादून में खुला है, तो लिख लीजिए राज्य का पहला बाल श्रम पुलिस थाना। क्या लिखोगे, राज्य का पहला बाल श्रम पुलिस थाना देहरादून डालनवाला में, राज्य का पहला, राज्य का पहला बाल श्रम पुलिस थाना, ये कहाँ खुला है, डालनवाला, डालनवाला। और डालनवाला कहाँ पड़ता है, दून में। कहाँ पड़ता है, देहरादून में। तो राज्य का पहला बाल श्रम पुलिस थाना कहाँ खुला है पूछता है तो देहरादून में, ठीक है। इसके अलावा गणतंत्र दिवस 2021 में झांकी का नाम क्या था वो लिख लीजिए, केदारनाथ की झांकी थी, ठीक है। गणतंत्र दिवस 2021 में झांकी में यूके की झांकी, यूके की झांकी कौन सी थी, केदारनाथ यात्रा, मतलब केदारनाथ, केदारखंड या केदारनाथ की झांकी यहाँ दिखाई गई थी। और इसको कौन सा अवार्ड मिला, तीसरा पुरस्कार मिला। तो इस झांकी को थर्ड अवार्ड लिखो, ब्रैकेट में लिखो, इस झांकी को थर्ड अवार्ड, मतलब तीस थर्ड स्थान पर रही थी यह झांकी, थर्ड पोजीशन पे रही थी, लिखो यह झांकी थर्ड पोजीशन पे रही थी, या इसको तृतीय अवार्ड मिला था, ये लिख लीजिए, ठीक है, थर्ड रही थी। और एक और यहाँ पे पार्क खोला गया था, कंडोलिया थीम पार्क का उद्घाटन पौड़ी गढ़वाल में हुआ। तो अगला लिख लीजिए Kandoliya theme park, Kandoliya theme park ये कहाँ है, पौड़ी गढ़वाल में इसका उद्घाटन हुआ था रिसेंटली, ठीक है। कंडोलिया थीम पार्क भी कहाँ था, पौड़ी गढ़वाल में। देश की पहली भूकंप चेतावनी प्रणाली देहरादून में स्थापित की गई थी सन 2015 में। यहाँ भी क्वेश्चन पूछेगा, देश की पहली भूकंप चेतावनी प्रणाली, पहली भूकंप चेतावनी प्रणाली, चेतावनी प्रणाली कहाँ स्थापित की गई, दून में, देहरादून में। कब, 2015 में। ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है कि देश की पहली भूकंप चेतावनी प्रणाली कहाँ स्थापित की गई, देहरादून में सन 2015 में। अगले लास्ट के दो क्वेश्चन, राष्ट्रपति शासन, उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कब लगा था उत्तराखंड में, ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कब लगा था। तो कब लगा था? 27 मार्च 2016 को यहाँ राष्ट्रपति शासन लगा था। ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है, 27 मार्च 2016। इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, ध्यान से सुनना। आपका होमवर्क है कितने दिनों तक लगा, कितने दिनों तक लगा ये आपको देखना है। 27 मार्च 2016 से लगा था, ग्यारह बारह मई हिंट दे रहा हूँ, इसी के आसपास है 27 मार्च 2016। और अंतिम क्वेश्चन है, हाल फिलहाल में कुछ समय पहले महिला ट्रांस हिमालय साइकिलिंग अभियान चलाया गया है, यानी उसमें उत्तराखंड का जो प्रतिनिधित्व किया वो कुमारी श्रुति रावत ने किया था। तो अगला लास्ट क्वेश्चन लिख लीजिए, हिमालयन ट्रांस हिमालयन, क्या लिखोगे, ट्रांस हिमालयन साइकिलिंग, साइकिलिंग महिला भी लिख देना, महिला ट्रांस हिमालय, महिला ट्रांस हिमालय साइकिलिंग अभियान में उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व, अभियान में यूके का प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व किसने किया? कुमारी श्रुति रावत ने, श्रुति रावत, ठीक है, कुमारी श्रुति रावत जी ने इसका क्या किया है, प्रतिनिधित्व किया है, आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। ये आप लोगों के क्या थे, एक ऐसे क्वेश्चन थे जो हो सकता है आप लोगों से पूछा जाए। मैं अभी भी कह रहा हूँ करंट अफेयर की पहली की तीन वीडियो देखना, उम्मीद करते हैं कि उससे आपके क्या बन जाए, सारे क्वेश्चन करंट अफेयर के बन जाएं। बाकी जो vdo_vpdo आगे जो भर्तियाँ होंगी उसके लिए तो करंट अफेयर मैं लाऊंगा ही लाऊंगा। 2021 की मेन घटनाएं आएंगी आपके साथ, 2020 की इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बताऊंगा, इसके अलावा जो भी बची होंगी, लेकिन पहले की तीन वीडियो करंट अफेयर की आपको मस्ट देखनी है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। थोड़ा सा टिपिकल लगा होगा आपको क्योंकि सिर्फ क्वेश्चन ही क्वेश्चन थे, वन लाइनर के फॉर्म पे थे। अब मजबूर हूँ मैं भी ज़्यादा डिटेल से नहीं बता सकता क्योंकि बीस अभी इक्कीस तारीख को एग्जाम है, डिटेल वगैरह जो होगी वो बाद में देखी जाएगी। फिर मिलते हैं अगले सेशन में आपके साथ, ध्यान रखिए, थैंक यू.